नमस्कार, न्यूज़ लाइव के सच की तलाश में आप सभी का स्वागत है। बेंगाबाद प्रखंड के मानजोरी पंचायत में आज भाकपा माले का ब्रांच सम्मेलन संपन्न हुआ। सम्मेलन की अध्यक्षता शिवनंदन राम तथा संचालन महेंद्र साव ने किया। सम्मेलन के दौरान पार्टी सदस्यों का नवीकरण किया गया तथा पार्टी में नए शामिल हो रहे सदस्यों को शपथ दिलाई गई। उसके उपरांत कमेटी का पुनर्गठन किया गया, जिसमें छेदी साव को सचिव तथा लक्ष्मण रजक को सह सचिव के रूप में सर्वसम्मति से चुना गया। चुने गए पदाधिकारियों ने अपने वक्तव्य में जन मुद्दों पर संघर्ष तेज करने के लिए समस्त पंचायत क्षेत्र के सभी गांव टोलों में भाकपा माले के संगठन को सुदृढ़ तथा विस्तारित करने की घोषणा की। अपने संबोधन में भाकपा माले के राज्य कमेटी सदस्य राजेश कुमार यादव ने कहा कि केंद्र की मोदी सरकार के कारण देश में आम लोगों का जीना दुर्लभ हो गया है। सरकार बदली लेकिन व्यवस्था में कोई बदलाव नहीं हुआ। जनता की समस्याओं का समाधान करने के लिए असल में व्यवस्था में बदलाव लाना जरूरी है। उन, उन्होंने कहा कि लोगों से भाकपा माले के साथ।
बेंगाबाद प्रखंड के मानजोरी पंचायत में आज भाकपा माले का ब्रांच सम्मेलन आयोजित हुआ है। इस सम्मेलन में बहुत से लोग यहाँ पर भाग लिए हैं और अपनी अपनी समस्याओं के अलावे इस देश और राज्य स्तर पर भी जो अभी जनता के विरोध में सरकार जो नीतियां थोप रही हैं, उन पर भी चर्चा हुई है और यह निर्णय लिया गया है कि अभी इस पंचायत के सभी वार्डों में इसी तरह की ग्राम सभाएं आयोजित करके और पार्टी का सम्मेलन करते हुए, पार्टी के नए नए सदस्य को जोड़ते हुए जनता के सारे सवाल जो यहाँ पर आ रहे हैं उनको लेकर के एक लड़ाई लड़ी जाएगी। क्योंकि अभी ये देखा जा रहा है कि इस पंचायत के साथ साथ पूरे प्रखंड क्षेत्र में ही जो भी गरीबों की सुविधाएं सरकार अभी थोड़ी बहुत दे रही है, उसके नाम पर भी जमकर रिश्वतखोरी हो रही है। वास्तविक गरीबों का नाम अभी भी बीपीएल में छूटा हुआ है। बहुत से किसान और मजदूर ऐसे हैं जो वो अपने सवालों को लेकर के जब प्रखंड में जाते हैं, अंचल में जाते हैं, तो उनसे रिश्वत की मांग की जाती है। लेकिन इस तरह की तमाम परिस्थिति रहने के बावजूद भी जो प्रतिनिधि लोग हैं, जो जिम्मेवार लोग हैं, जो शासन प्रशासन में हैं, वो सब मौन मौन साधे हुए हैं। इसका मतलब साफ है कि इन तमाम तरह की गड़बड़ियों में कहीं न कहीं से उनकी संलिप्तता या फिर वो चाहते हैं किसी तरह का माहौल रहे। लेकिन भाकपा माले जो जन आंदोलन के प्रति कटिबद्ध है, हम लोग यहाँ पर सम्मेलन में यह अभी आह्वान किए हैं कि इस तरह की तमाम चीजों को लेकर के संगठन मजबूत करते हुए हम लोग आने वाले दिनों में एक बदलाव की दिशा में हम लोग बढ़ेंगे। इसी इसी संकल्प के साथ ये आज का सम्मेलन सफल हो।